गुट मॉर्निंग एवरिवन वेल्कम टो मार के चनवर्ड फ्रेंट्स आज में लेके आई हूं बहुत ही जाद है हेल्दी एक जूस जो की हर बच्चे बढ़े सभी के लिए बहुत ही फायदे मत है खून बढ़ाने की मेशिन बोला जाता है इसे यह है गाजर चुकुंदर ट कि बाइट में शामिल करते हैं तो कभी भी बॉडी में खून की कमी नहीं होगी किसी भी विटमीन मिनरल किसी की भी कमी नहीं होती भरपूर गुणों से भरपूर होता है यह बहुत ही जादे हल्दी होता है तो मैंने सारी सबजीयों को इस तरह से कट कर लिया है तमाटर चलंगे से कट कर लिए विटमिन सी से भरप होता है हमारी सकिन के लिए बालों के लिए ह्था ही जाद है हमल सब आमला में जाके पने गाजर सभी में बहुत अच्छी को कट रहने हमे सब होसकी दा नकिरे में दाल लिया है और इस तरह से थूड़ा सा पानी डाल फूर मेरे लेंगे उपर में एक लिचा रक लेंगे और ये अचान लेंगे लिचे बेटर में अच्छे को रिचे कर लेंगे चारो तरफ से पकड़ के और हमारा सारा जूस निकल के भार जाएगा और हांच जो भी यह बेटर के बाद, जो भी यह बचेगा ना पल्प, इसको हम फेकेंगे नहीं, इससे हम बहुत ही टेस्टी पराठे बना लेंगे, जूकि और भी ज्यादा हेल्दी होता है, तो आज हम कुछ भी वेस्ट नहीं कर रहे हैं, ना ही जूस, ना ही पल्प, उसको भी हम हेल्दी सा खून बढ़ाने वाला जूस बनके हो गया है, तैयार, बीटरूट, गाजर, आमला और टमाटर, आप इसमें से कुछ भी स्किप करना चाहें, तो वो भी आप कर सकते हो, वो आपके उपर है, लेकिन बीटरूट और गाजर, आमला होना जरूरी है, थोड़ा सा अ इसे ही सब कीजिए, बहुत ही जादे हल्दी होता है, डेली अपनी डाइट में डाले इसको, मैंने थोड़ा सा काला नमक डाला है, इसमें, बहुत ही जल्दी हमारा बीटरूट और गाजर का जूस बनके हो गया है, तैयार, तो फ्रेंड्स देखा आपने कितना आसान है इस तो अपनी फैमली और फ्रेंट के साहर शेयर करना और मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी, तो फ्रेंड्स जल्दी जल्दी बनाईए और आपने घर में सभी को पिलाईए, आपने आप भी पीजिए, बच्चे बड़े हो, सभी को बबाई